नमस्कार, मैं प्रिया, धड़ाधड़ तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। ओडिशा में रविवार को नई मंत्रिपरिषद ने शपथ ली। इससे एक दिन पहले सभी 20 मंत्रियों ने इस्तीफा दे दिया था। राज्यपाल गणेश जोशी ने तेरह विधायकों को मंत्री के रूप में पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई है। भुवनेश्वर के लोकसभा भवन के नए कन्वेंशन सेंटर में शपथ ग्रहण करते देखे गए मंत्री पद की शपथ लेने वालों में बीजद के विधायक जगन्नाथ सारक, निरंजन पुजारी और आरपी स्वैन भी शामिल है। महिला विधायकों प्रमिला मलिक, उषा देवी और तुकुनी साहू को मंत्रिपरिषद में शामिल किया गया है। असम में पीपीई किट विवाद के बीच असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा पर अपनी पत्नी रिंकी भुयान शर्मा को ठेका देने का आरोप लगाया गया है। यह आरोप आम आदमी पार्टी द्वारा लगाया गया है। असम के मुख्यमंत्री ने रविवार को दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर हमला किया। इसके लिए उन्होंने क्रिकेटर से नेता बने और दिल्ली भाजपा सांसद गौतम गंभीर के साथ अपने ट्वेंटी ट्वेंटी के ट्विटर पर हुए आरोप प्रत्यारोप का सहारा लिया। बिहार में आज राजद की तरफ से बिहार सरकार के रिपोर्ट कार्ड को जारी किया गया है। हालाँकि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इस रिपोर्ट कार्ड को लेकर बिल्कुल ही बेफिक्र दिखे। मीडिया से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि हर किसी को रिपोर्ट कार्ड जारी करने का और सरकार के काम का आकलन करने का हक है। देश के कई हिस्सों में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है। इस बीच भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने शनिवार को कहा कि उत्तर पश्चिम, मध्य और पूर्वी भारत के कुछ हिस्सों में अगले दो से तीन दिनों में लू की स्थिति का सामना करना पड़ेगा। इसका मतलब ये हुआ कि कई जगहों पर बारिश की वजह से मिली राहत ज्यादा दिन तक नहीं टिकने वाली है। दिल्ली के सर गंगाराम अस्पताल के डॉक्टरों के प्रयासों से तेरह वर्षीय बच्चे की आवाज सात साल बाद फिर से लौट आई है। बच्चा ना तो कुछ बोल सकता था और ना ही ठीक से खा सकता था। डॉक्टरों ने दुर्लभ सर्जरी कर आवाज लौटाने में सफलता हासिल की है। दरअसल राजस्थान के रहने वाले श्रीकांत बदला नाम को बचपन में सिर में चोट लग गई थी, तब उसे लंबे समय तक वेंटिलेटर पर रखना पड़ा था। इस कारण उसकी सांस नली जाम हो गई थी। इसके बाद डॉक्टरों ने सांस के लिए ट्रेकियोस्टोमी विधि द्वारा गर्दन में छेद कर श्वास नली में ट्यूब डाली थी। भारत में कोरोना महामारी एक बार फिर से लोगों को डराने लगी है। बीते 24 घंटे में कुल 4,270 नए कोविड 19 मामले दर्ज किए गए हैं। आपको बता दें कि पिछले दिन की तुलना में ये आंकड़े सात दशमलव आठ प्रतिशत अधिक थे। इसके साथ ही देश में कोरोना के कुल चार करोड़ इकतीस लाख छिहत्तर हजार आठ सौ सत्रह मामले हो चुके हैं। केरल की स्थिति फिलहाल सबसे अधिक खराब है। यहाँ चौबीस घंटे में चौदह सौ पैंसठ नए मामले की पुष्टि हुई है। कश्मीर घाटी में टारगेट किलिंग की घटनाओं की चर्चा पूरे देश में है। एक तरफ जहाँ टारगेट किलिंग की वजह से कश्मीरी पंडितों और प्रवासी लोगों में खौफ पैदा हो रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ केंद्र सरकार विपक्ष के निशाने पर है। इसी कड़ी में महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने कहा कि कश्मीरी पंडित घाटी से भाग रहे हैं। कश्मीरी पंडितों को घर वापसी का सपना दिखाया गया था, लेकिन उनकी निशान, उन्हें निशाना बनाकर हत्याएं उनकी की जा रही है। पंडितों का पलायन चौंकाने वाली घटना है। दुनिया भर में कोरोना महामारी की रफ्तार थमने के बाद अब मंकी पॉक्स वायरस का खतरा लगातार बढ़ रहा है। बीते सात मई को ब्रिटेन में मंकी पॉक्स वायरस का पहला मामला मिला था, मगर अब लगभग एक महीने बाद तीस से अधिक देश में कुल छह सौ के करीब मामले दर्ज किए जा चुके हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को अपनी सरकार के आठ सालों के काम का रिपोर्ट कार्ड पेश किया है। पीएम मोदी ने अपने आठ सालों की उपलब्धियाँ गिनवाते हुए ट्विटर पर ट्वीट किया। पीएम ने पाकिस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक अनुच्छेद तीन सौ सत्तर को निरस्त करने, मेक इन इंडिया के तहत कोरोना के टीकों का उत्पादन जैसे काम को अपनी सरकार की उपलब्धियों के तौर पर गिनवाया है।
कांग्रेस नेता कार्ति चिदम्बरम ने चीनी वीजा विवाद मामले में दिल्ली की स्पेशल कोर्ट के आदेश को हाईकोर्ट में चुनौती दी है। शुक्रवार को सीबीआई की विशेष अदालत ने कार्ति चिदम्बरम की अग्रिम जमानत याचिका पर खारिज कर दी थी। स्पेशल कोर्ट से अग्रिम जमानत की याचिका खारिज होने के बाद कार्ति चिदम्बरम पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। डीसीजीआई ने कोर्बेवैक्स की कोरोना की बूस्टर खुराक के रूप में लगाने की अनुमति दे दी है। बायोलॉजिकल ई लिमिटेड ने इसकी घोषणा की है। इससे पहले डीसीजीआई ने पिछले साल 28 दिसंबर को वयस्कों को आपातकालीन स्थितियों में सीमित उपयोग के लिए इस वैक्सीन को लगाने की अनुमति दी थी। इसके बाद 9 मार्च को कुछ शर्तों के साथ डीजीसीए ने 12 से 17 साल के आयु वर्ग के बच्चों को कोर्बेवैक्स वैक्सीन लगाने की मंजूरी दे दी थी। भारत चीन सीमा के पास नाभीढाग के प्रतिबंधित क्षेत्र में अवैध रूप से रह रही एक महिला का दावा है कि वो माता पार्वती का अवतार है और वो कैलाश पर्वत पर रहने वाले महादेव से शादी करेगी। लखनऊ की रहने वाली महिला को वहां से हटाने गई पिथौरागढ़ पुलिस को वापस लौटना पड़ा। पिथौरागढ़ के एसपी लोकेंद्र सिंह के मुताबिक प्रतिबंधित क्षेत्र में रहने वाली हरविंद्र कौर को जब पुलिस हटाने गई तो उसने धमकी दी कि वो आत्महत्या कर लेगी। गुजरात में इस साल के अंत में विधानसभा होने हैं और लेकिन इस बार भाजपा 2017 की तरह कोई रिस्क लेने को तैयार नहीं है। ये माना जाता है कि 2017 विधानसभा चुनाव के आखिरी दौर में अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रचार की कमान नहीं संभाली होती तो शायद भाजपा को वहां फिर से सरकार नहीं बनी होती। इसलिए इस बार भाजपा आलाकमान 2017 की तरह कोई रिस्क लेने के तैयार नहीं है और चुनाव से कई महीने पहले ही भाजपा आलाकमान ने मोर्चा संभाल लिया है। पत्रकार गौरी लंकेश की हत्या मामले में विशेष लोक अभियोजक ने बेंगलुरु नगर दीवानी एवं सत्र अदालत में चश्मदीदों की एक सूची पेश की है। एसपीपी ने शनिवार को अदालत को ये सूची सौंप दी है। इसकी प्रतिक्रिया में बचाव पक्ष के वकील ने इलेक्ट्रॉनिक साक्ष्यों की सूची के लिए अपील की, जो कि जांच का हिस्सा है। अदालत ने याचिका पर आपत्ति दर्ज कराने के लिए छह जून तक का समय दिया है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रशंसित रेल कलाकार सुदर्शन पटनायक ने विश्व पर्यावरण दिवस को चिन्हित करने के लिए पुरी में समुद्र तट पर एक रेत कला बनाई है, जो पर्यावरण की सुरक्षा के लिए जागरूकता और कार्रवाई को प्रोत्साहित कर रहा है। विश्व पर्यावरण दिवस प्रतिवर्ष पांच जून को मनाया जाता है। ट्विटर पर एक पोस्ट में सुदर्शन पटनायक ने अपनी कलाकृति की एक तस्वीर साझा की, जिसके बाद कई और लोगों ने उसे लाइक और रीट्वीट किया। ट्विटर पर सुदर्शन ने लिखा है कि hashtag world environment day Bharat में पुरी समुद्र तट पर मेरे स्टैंड सैंड आर्ट संदेश के साथ हमारे पास हैशटैग ओनली वन अर्थ है, जो हमें न केवल हमारे लिए बल्कि हमारी आने वाली पीढ़ियों के लिए भी उसकी देखभाल करने की आवश्यकता है। रूसी जासूस दिमित्री कोवतुन का संतावन साल की उम्र में निधन हो गया है। ब्रिटेन के अधिकारियों ने कोवतुन पर 2006 में पूर्व जासूस अलेक्जेंडर लितविनेंको को जहर देकर मारने का आरोप लगाया था। ब्रिटेन ने रूस के सांसद आंद्रेई लागोवोव पर भी जहर देकर हत्या मामले में संलिप्तता का आरोप लगाया है। लागोवोई ने सोशल मीडिया पर कोवतुन के निधन के बारे में बताया। उन्होंने बताया कि कोवतुन काफी समय से बीमार थे, उन्हें कोरोना हो गया था। रूसी मीडिया की खबरों में बताया गया है कि कोवतुन पिछले कुछ समय से मॉस्को के एक अस्पताल में भर्ती थे। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह ने सोशल इंजीनियरिंग के तहत बुजुर्गों और महिलाओं के वोट बैंक को साधने के लिए दो साल पहले साल 2020 में मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना शुरू की थी। कोरोना काल में ये योजना बंद हो गई थी, लेकिन अप्रैल 2022 में एक बार फिर से इसे बड़े जोर शोर के साथ शुरू किया गया है। अब करीब दो महीने बाद तीर्थ दर्शन पर फिर ब्रेक लग गया है।
मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ़्तार किए गए दिल्ली सरकार के मंत्री सत्येंद्र जैन को एक और झटका लगा है। शनिवार को दिल्ली हाईकोर्ट ने प्रवर्तन निदेशालय की उस याचिका को स्वीकार कर लिया, जिसमें मनी लॉन्ड्रिंग मामले में सत्येंद्र जैन से बिना किसी वकील की मौजूदगी के पूछताछ करने की अनुमति दी गई थी। रिज़र्व बैंक ने पंजाब एंड सिंध बैंक पर सत्ताईस दशमलव पाँच लाख रुपए का जुर्माना लगाया। आज राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उत्तर प्रदेश के दौरे पर हैं। प्रधानमंत्री ने उत्तर प्रदेश को अस्सी हज़ार करोड़ रुपए की सौगात दी। भारतीय रिज़र्व बैंक ने शुक्रवार को कहा है कि उसने पंजाब एंड सिंध बैंक पर बाह्य मानक आधारित ब्याज में जुड़े कर्ज के मामले में जारी कुछ निर्देश का पालन नहीं करने को लेकर सत्ताईस दशमलव पाँच लाख रुपए का जुर्माना लगाया। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल उल मुसलमीन के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने शुक्रवार को आरोप लगाया कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ सुप्रीम कोर्ट का अनादर करते हुए बाबरी मस्जिद विध्वंस में शामिल हुआ। बाद में कार्रवाई का बचाव करते हुए कहा कि ऐतिहासिक कारणों के चलते ये आवश्यक था। हैदराबाद से सांसद ओवैसी ने आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत के बृहस्पतिवार के भाषण पर प्रतिक्रिया देते हुए कई ट्वीट किए, जिसमें भागवत ने कहा है कि ज्ञानव्यापी विवाद में आस्था से जुड़े कुछ मुद्दे शामिल हैं। ओडिशा में विधानसभा चुनाव से इक्कीस महीने पहले मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने आधी कैबिनेट बदल दी है। भुवनेश्वर के राजभवन में शपथ ग्रहण के दौरान 21 मंत्रियों ने शपथ लिया है, जिसमें 10 नए चेहरे हैं। पिछले कैबिनेट में राज्यमंत्री रहे जगन्नाथ सरकार को कैबिनेट मंत्री बनाया गया है। ओडिशा में मार्च 2024 में विधानसभा का चुनाव होना है। प्रदूषण और बढ़ते तापमान से लोग बेहाल है। हवा में घुला जहर और रिकॉर्ड पारा लोगों का जीना मुहाल बना रहा है। ऐसे में इंसान के लिए पेड़ पौधे उतने ही ज़रूरी है जितनी हवा और पानी। कुछ दिन पहले दिल्ली सरकार का एक आदेश आया था, जिसमें ज़िक्र था कि शहर को हरा भरा बनाने के लिए एक इस बार पौधारोपण कार्यक्रम में झाड़ी वाले पौधे अधिक होंगे। दुनिया भर में आज पर्यावरण दिवस मनाया जा रहा है। पर्यावरण को लेकर जागरूकता पैदा करने के लिए हर साल आज के दिन ही विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। इसी के चलते पर्यावरण की बेहतरी के लिए केंद्र की मोदी सरकार ने भी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को एकल उपाय वाले प्लास्टिक को लेकर के सुझाव दिए हैं। केंद्र ने चरणबद्ध तरीके से ऐसे प्लास्टिक के उपयोग को समाप्त करने और पर्यावरण को बेहतर बनाने में योगदान करने के लिए यह परामर्श जारी किया है। मशहूर पत्रिका फोर्ब्स की फोर्ब्स अंडर 30 एशिया लिस्ट 2022 का सातवां संस्करण हाल ही में जारी हुआ। इसमें 30 साल से कम उम्र के 30 व्यक्तियों को सम्मानित किया गया है। एशिया प्रशांत क्षेत्र के 22 देशों का प्रतिनिधित्व करती इस सूची में एक नाम एबल जॉब्स भी है। यह एक स्टार्टअप है जिसके ज़रिए तीन युवा इंजीनियरों ने मिलकर दो साल में पच्चीस हज़ार लोगों को नौकरियाँ दिलवाई है। खास बात यह है कि इस ऐप को बनाने वाले तीनों युवा देश के किसी सर्व सुविधा संपन्न मेट्रो शहर से नहीं, बल्कि मध्य प्रदेश के हरदा, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर और प्रयागराज जैसे छोटे शहरों में पले बढ़े हैं। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के वरिष्ठ नेता देवेंद्र फडणवीस को कोरोना हो गया है। फडणवीस ने इस बात की जानकारी खुद ट्वीट करके दी। उन्होंने कहा कि वो कोरोना वायरस से संक्रमित पाए गए हैं और खुद को घर पे ही आइसोलेट कर रहे हैं। बता दें कि फडणवीस पहले भी अक्टूबर 2020 में वायरस की चपेट में आ गए थे। मराठी अभिनेत्री केतकी चितले के वकील ने शनिवार को महाराष्ट्र के राज्यपाल को एक पत्र सौंपा। इस पत्र के ज़रिए उन्होंने अपने मामले की सीबीआई से जाँच कराने की मांग की है। दरअसल केतकी को राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी प्रमुख शरद पवार के खिलाफ फेसबुक पर एक अपमानजनक पोस्ट साझा करने के आरोप में पंद्रह मई को गिरफ़्तार किया गया था।
आईपीएल 2022 में आरसीबी की तरफ से शानदार प्रदर्शन करने के बाद विकेटकीपर बल्लेबाज दिनेश कार्तिक की टीम India में वापसी तो हो गई, लेकिन ऋषभ पंत की उपस्थिति में उनकी जगह को लेकर कई तरह के सवाल खड़े हो गए हैं। लेकिन अब इन सवालों के जवाब में टीम India के पूर्व हेड कोच रवि शास्त्री ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि कार्तिक के पास दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ पांच मैचों की आगामी टी सीरीज में टी वर्ल्ड कप के लिए टीम India में अपनी जगह पक्की करने का मौका है। बीते महीने रिलीज हुई कार्तिक आर्यन की फिल्म भूल भुलैया दो इस महीने भी सिनेमाघरों में टिकी हुई है। तीन मई को बॉक्स ऑफिस पर तीन फिल्में रिलीज होने के बाद भी भूल भुलैया दो ने शानदार कमाई की और 150 करोड़ क्लब में एंट्री करने के लिए एक और कदम आगे बढ़ाया है। भूल भुलैया दो फिल्म सम्राट पृथ्वीराज, विक्रम और मेजर को टक्कर देते हुए तीसरे दिन को चार दशमलव पांच पांच करोड़ का बिजनेस करने में कामयाब रही। दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा है कि देश की आर्थिक सुरक्षा और वित्तीय स्थिरता को खतरा पैदा किए बिना केवल सोने की तस्करी गैर कानूनी गतिविधि निवारण अधिनियम के तहत आतंकवादी कृत्य नहीं है। जस्टिस मुक्ता गुप्ता और जस्टिस मिनी पुष्करना के बेंच के बेंच ने असम से दिल्ली में तिरासी दशमलव छह दो एक किलोग्राम वजन के पांच सौ सोने के बिस्कुट की तस्करी करने के आरोप में गिरफ्तार नौ लोगों को शुक्रवार को जमानत दे दी है। इन दिनों सोशल मीडिया पर अबू धाबी में हुए आईफा अवार्ड 2022 की तस्वीरें और वीडियोस जमकर वायरल हो रही है। इस बीच बच्चन परिवार की भी एक वीडियो सामने आई है जो इंटरनेट पर आग की तरह वायरल हो रही है। तमाम सितारों ने आईफा के मेन इवेंट वाली रात को अपनी परफॉर्मेंस से हर किसी का दिल जीता। वहीं अभिषेक बच्चन भी पीछे नहीं रहे और उन्होंने भी जबरदस्त डांस किया। इतना ही नहीं, ऑडियंस में बैठी हुई उनकी पत्नी ऐश्वर्या और बेटी आराध्या खुद को रोक नहीं पाई। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर ने हमारे सवालों का सही जवाब दिया है उनके नाम है राजकुमार प्रसाद, नुन्नू कुमार, आशुतोष शर्मा, दीपक कुमार, रवि रॉय, अशोक कुमार, मनीष राज, जितेंद्र कुमार, सुनील कुमार सिंह, सम्राट दिनेश। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार इस साल की अब तक की सबसे बेहतरीन फिल्म कौन सी है? अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।